Welcome viewers, मैं आज आपको इजी और Tasty Butter Murukku बना के बताने वाली हूँ। आप मेरी विधि प्रकार बनाकर देखिए और मुझे कमेंट करके बता दीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। आइए हम मुरुकू बनाने के लिए जाएंगे। इस कप में तीन कप मैंने चावल का आटा लिया हूँ और आधा कप बेसन लिया है और रोस्टेड चना लिया है। इसको पाउडर करके मैंने छान के रखी हूँ। इसमें पाव कप लिया हूँ। तीन कप चावल का आटा, आधा कप बेसन और पाव कप रोस्टेड चना की पाउडर, ये तीनों को मिला लीजिए। और इसमें एक टेबलस्पून जीरा, एक टीस्पून नमक, आधा टीस्पून हींग पाउडर मिलाया हूँ। इस चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए आटा के साथ। चावल का आटा और बेसन, चने रोस्टेड चने की आटा सब मिला लेना। मिलाने के बाद तीन टीस्पून बटर डाल दीजिए। अच्छे से पूरा भर के ले लेना है तीन टीस्पून। इससे कम भी नहीं डालना, ज़्यादा भी नहीं डालना। और अभी बटर को इस आटे के साथ अच्छे से मिला लेना। मिलाने के बाद हम पानी मिलाना पड़ेगा और सादा पानी, नॉर्मल पानी मैं मिला रही हूँ। थोड़ा थोड़ा करके इसको आटे से मिला लीजिए। मिलाकर नरम आटा गूंद लेना, ज़्यादा ऐसी कड़क नहीं होना चाहिए, नरम गूंद लेना। अभी हमारा मुरुकू आटा रेडी हो गई। अभी इसको मुरुकू बनाने वाले मशीन पर डालकर देखिए, थोड़ा सा इसी के ऊपर ही बनाकर देखिए। बनाएंगे तो हमको पता चलेगा। इसमें तोड़ तोड़ के नहीं आना चाहिए, टूटेगा तो और तेल में अलग अलग हो जाएंगे, है वो अच्छा नहीं रहता है, तेल खींचता है। इसलिए और थोड़ा सा पानी मिला के मैंने और थोड़ा नरम किया है। अभी मुरुकू मशीन में डाल के मैं बना रही हूँ। अभी देखिए नहीं टूट रहा है, ऐसी एक ही तार समान आ रही है। इसको भी ज़्यादा नहीं बनाना चाहिए, थोड़ा सा एक ही लाइन में आना चाहिए। ऊपर ऊपर डालेंगे तो और पकने के लिए टाइम भी लगता है, अंदर अंदर ऐसी नरम रहता है। एक ही लाइन ऐसी पूरी होने के बाद बंद कर दीजिए। अभी तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। अभी तेल में हमारा मुरुकु पक गया है। आधा पकने के बाद ये झाग कम हो जाती है। इस टाइम पे हमको इसको पलट कर डालना चाहिए। पहले से ऐसे ही डालने के बाद तुरंत कलची नहीं डालना चाहिए, डालेंगे तो पूरा अलग अलग हो जाएँगी। ये अभी ऑयल भी नहीं खींचेगी, अच्छे से कुरकुरे भी रहेगी। अभी आपको निकालने में आसान हो जाएगी। अभी देखिए तेल का पूरा झाग ख़त्म हो गया, अभी आपका मुरुकु रेडी हो गया। ज़्यादा लाल भी नहीं होना चाहिए, मेरे को लाइट में ऐसे दिख रहा है। आप थोड़ा सा गोल्डन कलर में निकाल दीजिए। इसको तोड़कर अभी एयरटाइट कंटेनर में डालकर आप बंद करके रख कीजिए। पंद्रह दिन तक ख़राब नहीं होता है, अच्छे से खा सकते हैं। उसके बाद भी खा सकते हैं, लेकिन तेल का पक्षन है तो वो थोड़ा सा बास मारेगा, इसलिए थोड़ा पंद्रह दिन के अंदर ख़त्म करना चाहिए। ये बटर मुर्को आपका क्रिस्पी और टेस्टी रेडी हो गया है। आप इस दिवाली में बना के देखिए, मुझे ज़रूर कमेंट करके बता दीजिए। मेरे चैनल को नए हैं तो आप सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।